D A O decentralised autonomous organisation होता क्या है? जैसे उसका नाम है वैसे ही उसका काम है। बेसिकली एक टीम रहता है जिसमें हर एक डिसीजन democratically लिया जाता है। बेसिकली लेट्स जस्ट से कि आप अपने दोस्तों के साथ बाहर खाने गए हो, दस में से छः दोस्त बोले कि हमको पानी पूरी खाना है, तो तुम सब लोग पानी पूरी खाने जाओगे। बट अगर आप अपने बॉस के साथ बाहर गए हो, बॉस का पिज़्ज़ा खाना है, एम्प्लॉय बोले कि नहीं बर्गर खाना है, पर फिर भी बॉस का सुनना पड़ेगा क्योंकि वो हायरार्की के लिए ऊपर है। तो ये हो गया सेंट्रलाइज्ड ऑर्गेनाइजेशन। अभी ये decentralised ऑर्गेनाइजेशन बहुत सारे बन रहे हैं, उनके बहुत सारे डिस्कॉर्ड पे और ग्रुप्स हैं। बेसिकली ये सब ग्रुप्स में एक सर्टन ऑब्जेक्टिव सेटिस्फाई करने के लिए एक ग्रुप बनाया दिया जाता है। फॉर एग्जांपल आपको क्रिकेट टीम बाय करनी है, आप अकेले शायद ही बाय कर पाओ एक पूरा क्रिकेट टीम, तो आप क्या करोगे, अपने जैसे ही दस लाख लोगों को एक साथ लोगे। Every person will then donate a certain amount of money for that purpose, that is for buying the cricket team. So let's just say everybody gave 1000 rupees. After that, they, you guys buy the cricket team and you are the owners, you are the equal owners depending upon the shares. Basically एक एक ने हज़ार डाला था तो उसको उसकी इक्विवेलेंट के शेयर मिलेंगे, अगर एक ने एक लाख डाला था तो उसको इक्विवेलेंट के शेयर मिलेंगे। तो जो भी प्रॉफिट होएगा वो वैसे ही ऑटोमेटिकली डिस्ट्रीब्यूट होएगा because of the smart contract technology जो ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट होता है ऑन द blockchain.